हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, भोले शंकर की जय। भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhagti Gyan Ganga में। भक्तों, महाशिवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएँ। देखिए, जो भक्त गण हैं शिवरात्रि का व्रत रखकर या बिना व्रत के भी शिव जी की पूजा आराधना करते हैं, उनको शिव जी का पूजन किस प्रकार से करना चाहिए, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए और अगर विशेष मनोकामना के लिए, अपने विवाह संबंधी समस्या के लिए आप अगर शिव पार्वती का गठबंधन करते हैं महाशिवरात्रि के दिन, तो वह किस तरह से करना चाहिए, क्योंकि गठबंधन की जो विधि होती है उसे अक्सर हम गलत तरीके से करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही सभी चीजें जानने वाले हैं और बताने वाले हैं। तो भक्तों देखिए, हम यहाँ पर शिवालय में आ गए हैं और अच्छी प्रकार से हम यहाँ पर सफाई कर लेंगे। भक्तों, आप जब भी शिवालय जाएं तो दहलीज यानी चौखट पर पैर आगे ना रखें, आप आगे से अपना सीधा पैर रखें और फिर सबसे पहले हाथ जोड़ लें, शिव जी से प्रार्थना करें और पूजा अर्चना कर लें के लिए। तो इस तरह से देखिए, जो अशोक सुंदरी होती है, जो शिवलिंग का मुख होता है उत्तर दिशा की ओर होता है, हमें इसके इस तरह से हमें पीछे से बैठ करके पूजन करना होता है। तो देखिए, हमें यहाँ पर जल चढ़ा रही हूँ, जल अभिषेक कर रही हूँ। तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहना है। और यहाँ पर विग्रह भी हैं, गणेश भगवान जी हैं, माता पार्वती जी हैं, कार्तिकेय जी हैं। तो मैं यहाँ पर पंचामृत घर से बना करके एक में लेकर आई हूँ, आप चाहें तो अलग-अलग से भी कर सकते हैं। तो देखिए भक्तों, शिवा-, शिवरात्रि के दिन भीड़ काफी होती है शिवालय में। तो यहाँ पर आप एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, अगर आप सुबह सवेरे आप तसल्ली से अभिषेक ना कर सकें तो शिव जी को, तो आप शाम के समय यानी प्रदोष काल में भी उनका अभिषेक कर सकते हैं। बस आपको शाम के समय शिव जी के अभिषेक की अनुमति होनी चाहिए मंदिर में। तो देखिए, हमने यहाँ पर पंचामृत से स्नान किया, फिर उसके बाद शुद्धोदक स्नान करा देंगे। देखिए, कोई भी चीज आपकी शिवलिंग से चिपकी हुई नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमें ऐसा करने से पूजा का दोष लगता है। तो देखिए, हम यहाँ नंदी महाराज जी को भी यहाँ पर पहले जल से अभिषेक कराएंगे और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप जरूर से करें और पंचामृत से अभिषेक करा देंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैं पंचामृत मिक्स करके लाई हूँ। तो देखिए, आप पंचामृत कभी भी तांबे के लोटे में ना लेकर आए, स्टील के पात्र में या फिर चांदी के बर्तन में लेकर आना चाहिए। तो जो भी है आप शुद्धोदक स्नान करा दें इस प्रकार से। उसके बाद हम स्नान कराने के बाद में जनेऊ समर्पित कर देंगे। तो देखिए, बहुत तसल्ली बख्श हमें ये पूजन करना है। भक्तों, शिवरात्रि के दिन तो शिवालय में बहुत ज्यादा भीड़ होती है, जल्दी जल्दी हमें पूजन करना होता है। तो कोई बात नहीं, आप सुबह में जैसा भी पाएं वैसा पूजन कर ले, लेकिन शाम के समय तसल्ली से पूजन करने के लिए शिवालय में जरूर से जाएं। तो भक्तों इस तरह से हमें यह पूजन करना होता है। तो ये मैं विष्णु शिवलिंग का पूजन कर रही हूँ। आपके यहाँ पर जैसा भी शिवलिंग है आप उनका पूजन कर सकते हैं। यदि आपके यहाँ पर शिवलिंग के साथ विग्रह नहीं है तो कोई बात नहीं, क्योंकि शिवलिंग में ही संपूर्ण परिवार विद्यमान होता है, तो इस बात का ध्यान रखें। और यहाँ पर शिवरात्रि के दिन आप चंदन, रोली, अक्षत, कुमकुम सभी चीजें अर्पित कर सकते हैं, लेकिन बाकी दिनों में आपको यहाँ पर सिर्फ चंदन से टीका लगाना है। आप सफेद चंदन से टीका लगा सकते हैं या फिर अष्टगंध चंदन से टीका लगा सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर शिवरात्रि के दिन तो हर एक चीज चढ़ाई जाएगी, क्योंकि आज के दिन महाशिवरात्रि के दिन शिव और शक्ति का मिलन हुआ था, इनका विवाह संपन्न हुआ था, तो इस बात का ध्यान रखें। तो आप आज के दिन कुछ भी चढ़ा सकते हैं। तो देखिए मन में आप ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहना है। और भक्तों, शिव जी की पूजा में सफेद रंग का विशेष महत्व होता है, तो आप सफेद कलर के वस्त्र पहन करके आप पूजन करें। यदि आप सुहागन हैं तो मैचिंग में आप पहन सकते हैं, लेकिन आप सफेद रंग के वस्त्र या भगवा कलर के रंग या पिंक गुलाबी जो भी शुभ कलर है आप वो पहन करके पूजन करें, लेकिन ध्यान रहे नीला और काला कपड़ा नहीं पहनकर पूजा करना है। तो देखिए हम सभी को यहाँ पर चंदन टीका कर देंगे। भक्तों, यदि आपको पीछे से पूजा करने का जगह नहीं मिल पाती है तो आप अच्छे से देखिए कि आप साइड में होकर के आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। इस तरह से आप कोशिश करें कि आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। यदि आप सबसे पहले पूजन करने गए हैं तो आप सबसे पहले अच्छे से साफ सफाई कर लें और उसके बाद अंग पोषण करने के बाद में आप पूरे विधि विधान से पूजन कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर त्रिपुंड बना दी हूँ, राम का नाम लिखा है, ओम नमः ओम मंत्र छापा है। तो इस तरह से हम सभी पर चंदन रोली अक्षत का टीका लगा देंगे। भक्तों, जिस जल से आप अभिषेक करेंगे वो जल आप घर से ही लेकर जाना चाहिए, इसमें थोड़ा गंगा जल जरूर से मिला लेना चाहिए। तो देखिए हमने स्नान भी करा दिया था और यहाँ से हम सभी को, कार्तिकेय जी को, माता पार्वती को, गणेश जी को हम यहाँ पर टीका करेंगे। तो अच्छे से प्रकार से टीका करने, शिवलिंग के पीछे खड़े होकर जब हम अभिषेक करते हैं तो हमारा सीधा हाथ जो होता है वहां पर गणेश जी होते हैं। तो आपने देखा मैंने अभिषेक किस प्रकार से किया है, आप वैसा जरूर से करें। भक्तों, जब आप जल से अभिषेक कर रहे हो तो आप ध्यान रखें कि जल की धारा आराम से होनी चाहिए। जल्दबाजी में आप कभी भी जल ना चढ़ाएं, मोटी धारा नहीं होनी चाहिए और ना ही जल की धारा टूटनी चाहिए। तो देखिए हमने नंदी बाबा को भी यहाँ पर अच्छी प्रकार से चंदन रोली से टीका कर दिया है, बहुत ही सुंदर लग रहे थे। और जैसे हम मंदिर में बैठ करके पूजन करते हैं ना तो बहुत मन में शांति मिलती है। तो आप इस तरह से प्रेम पूर्वक आप पूजन करें।
शिवलिंग के पास शिव परिवार की मूर्तियां हैं तो कम से कम उन सभी का भी जल से अभिषेक कराएं, और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, शिवलिंग में समस्त परिवार होते हैं। तो इस तरह से हमें पूजन करना है। भक्तों, जलहरी से थोड़ा जल जरूर से लेकर आएं घर पर। जब भी आप मंदिर जाएं तो लोटा जो है आपका खाली नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो देखिए हम करेंगे भोले बाबा का श्रृंगार। तो देखिए हम फूल अर्पित कर रहे हैं। आप यहाँ पर लाल सात गुलाब जरूर से अर्पित करें। यदि सात नहीं हो पा रहे हैं तो जो भी आपके पास फूल हो आप उस फूल से भी पूजन कर सकते हैं। मैं आपको बहुत ही सिंपल साधारण सी पूजा करके दिखा रही हूँ। तो आप शिवालय में शिवरात्रि के दिन जरूर जाएं और पूरे विधि विधान से आप पूजन करें। यदि आप तसल्ली से नहीं कर पा रहे हैं तो मैं बार-बार कह रही हूँ, शाम के समय जरूर से पूजा करें। तो देखिए भगवान भोलेनाथ को सफेद फूल अत्यधिक प्रिय हैं, तो सफेद फूल आप जरूर से समर्पित करना है। जो भी आपके पास फूल मिल जाए वो आप जरूर से पूजन करें। तो देखिए बहुत ही शुभ रहता है। और मंत्र में आप ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहना है। यदि आपके घर में कोई बहुत समय से बीमार है तो आप यहाँ पर महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। और इस तरह से हमें बेलपत्र समर्पित करना है तो उसके ऊपर आप चंदन लगा लें और उसके बाद अपनी मनोकामना बोलते हुए चिकनी साइड से आपने शिवलिंग पर समर्पित करना है। तो भक्तों इस प्रकार से आप यहाँ पर ओम नमः शिवाय भी लिख सकते हैं, राम नाम का नाम भी लिख करके समर्पित कर सकते हैं। जितने भी आप बेलपत्र चढ़ाएं उस पर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए समर्पित करें। इससे आपकी जो मनोकामना होती है शीघ्र ही समर्पित पूर्ण हो जाती है। इस तरह से हमें समर्पित करना है। तो देखिए मेरे पास यहाँ मदार का जो सफेद मदार का पत्ता होता है ना, आंकड़े का पत्ता, वो भी मैं समर्पित कर रही हूँ। भांग, धतूरा जो भी आपको मिल जाए वो समर्पित कर दें। भक्तों जो रात्रि है उसे सिद्ध रात्रि कहा जाता है, जो महाशिवरात्रि है, यानी कि कुछ ऐसी रात्रियां होती हैं जो साधना के लिए बहुत ही विशेष होती हैं। उनमें से शरद पूर्णिमा की रात्रि, दिवाली की रात्रि, महाशिवरात्रि की रात्रि। महाशिवरात्रि जो है दो बार आती है, एक फागुन मास में और दूसरी है श्रावण मास में। भक्तों महाशिवरात्रि के दिन शिवालयों के बाहर माली बैठे होते हैं, हमें सारी वस्तुएं बड़े आराम से मिल जाती हैं। यदि आपके पास समय नहीं है, नहीं मिल पा रहा है तो कोई बात नहीं, आप मन में भाव करें और उससे ही पूजा कर लें। जितनी सामग्री आप लेकर जाएं आप उससे ही पूजन कर लें। बस भगवान भोले हैं, वो एक लोटा जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। तो मन में संशय ना करें कि हमारे पास ये सामग्री नहीं है, हमारी पूजा अधूरी रह गई, ऐसी कोई बात नहीं है। आप एक लोटा जल भी चढ़ाए आते हैं ना, तो उससे भी भगवान भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं। तो भक्तों जब हम बेलपत्र चढ़ाते हैं तो उसकी डंठी जरूर तोड़ लें।
भक्तों, शिवरात्रि के दिन शिवालय में भीड़ बहुत रहती है, वहां पर शिवरात्रि की जो कथा है पढ़ नहीं पाते हैं तो आप घर पर शाम को प्रदोष काल में पूजा अर्चना करें, कथा पढ़ें महाशिवरात्रि की। महाशिवरात्रि की कथा किस प्रकार से होती है इसका वीडियो मेरे चैनल पर है, आप वहां जाकर के कथा भी सुन सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप कथा जरूर से सुने, क्योंकि कई लोग भक्त हैं जो कथा सुनते हैं, व्रत रखते हैं, तो उन्हें कथा सुनना अनिवार्य होता है। जो केवल व्रत रखते हैं उन्हें भी कथा जरूर से सुनना चाहिए। तो अक्षत है, अक्षत आप गिन करके 21 दाने जरूर से समर्पित करने चाहिए। जो चावल हैं आपके संपूर्ण होने चाहिए। और मैंने यहाँ पर लौंग ली है फूल वाली, तो 2 लौंग हम यहाँ पर चढ़ा देंगे। तो जो भी आपकी सामर्थ्य हो, जितनी भी आपके पास सामग्री हो, उससे पूजन कर सकते हैं। काली मिर्च के जो 5 दाने हैं आप जरूर से समर्पित करें। भक्तों, महाशिवरात्रि का जो दिन है, इस दिन शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था, तो इस दिन वर्षगांठ के रूप में भी मनाया जाता है। तो अगर वैवाहिक संबंधी किसी प्रकार की समस्या है, विवाह में देरी हो रही है, तो या दाम्पत्य जीवन में कलेश भरा हुआ है, तो आप इस दिन शिव पार्वती का गठबंधन जरूर से कराएं, बहुत ही विशेष और अच्छा रहता है। तो देखिए हम यहाँ पर सभी को कॉटन में इत्र लगा करके समर्पित कर देंगे, क्योंकि पूजा में, हर पूजा में इत्र का विशेष महत्व होता है। तो आप इत्र जरूर से लगाएं, कॉटन में कर करके अर्पित जरूर से करें। तो भक्तों, महाशिवरात्रि का इससे सभी प्रकार के वैवाहिक कलेश दूर होते हैं, दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है। तो भक्तों, इस प्रकार से महाशिवरात्रि पर देवालय में जरूर जाएं और यहाँ पर पूजन करें। भोग प्रसाद में भगवान भोलेनाथ को बताशे का भोग लगाएं और हो सके तो फलाहारी चीजों का ही भोग लगाएं। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पर बताशा और गुलदाने का भोग लगा रही हूँ। तो भक्तों, जो महाशिवरात्रि होती है, फागुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि मनाई जाती है। तो इस तरह से बाकी अन्य माह में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी की शिवरात्रि मासिक शिवरात्रि के नाम से जानी जाती है। तो देखिए हमने यहाँ पर धूप दीप जला लेंगे और सभी को धूप दीप दिखा देंगे। तो भक्तों, आप यहाँ पर जैसे कि महाशिवरात्रि के पावन मौके पर श्रद्धालुओं शिव मंदिर में रुद्राभिषेक करते हैं। बहुत से लोग महाशिवरात्रि का व्रत रखते हैं और रात्रि को जागरण करते हैं। तो आपके पास अगर समय संभव है तो आप रात्रि को जागरण जरूर से करें, नहीं तो आप अपने नाम का एक अखंड दीपक जला करके पूरी रात्रि जागरण कर सकते हैं। इससे आपको पूरी रात्रि के जागरण का फल मिल जाएगा। भक्तों, शिवरात्रि के दिन, महाशिवरात्रि के दिन हमें मांस मदिरा और जो लहसुन प्याज सेवन नहीं करना चाहिए और झूठ निंदा पर चुगली नहीं करनी चाहिए और आपके पास जो भी ऋतु फल हो आप उसका भोग जरूर से लगाना चाहिए। भक्तों, इस दिन भगवान शिव और पार्वती का विवाह हुआ था। शास्त्रों की माने तो महाशिवरात्रि की रात ही भगवान शिव करोड़ों सूर्यों के समान प्रभाव वाले ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट हुए हैं। तो इसके बाद से ही हर साल फागुन मास में महाशिवरात्रि का व्रत त्योहार मनाया जाता है और इस पर्व का श्रद्धालु बड़े ही सब्री से बेसा एक साल से इंतजार करते हैं। तो देखिए, गठबंधन हम कर रहे हैं शिव जी का और पार्वती का। तो देखिए, हमें यहाँ पर सात बार परिक्रमा लगानी होती है, जैसे सात बार घुमाना होता है, जो धागा बच जाता है वो वहीं पर छोड़कर आना है। इस प्रकार से जो हमारा गठबंधन करना है महाशिवरात्रि के दिन। उसके बाद में हम यहाँ पर कपूर से आरती करेंगे। कपूर से आरती जरूर से करें, क्योंकि कर्पूर यानी पूजा में जो भी कमी रहती है वो कर्पूर से पूरी हो जाती है। भक्तों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, यदि शिवलिंग पर नाग लिप होते हैं तो शिवलिंग में तो नाग को हमें नहीं लपेटना है, गठबंधन नाग के साथ नहीं करना है, शिवलिंग के साथ ही गठबंधन करना है। तो इस त्योहार को आप बड़े ही धूमधाम से मनाना है। भक्तों, जब भी आप इस व्रत का पूजन करें तो संकल्प आप जरूर से ले लें, आप की व्रत किस प्रकार से करेंगे और कैसा करेंगे, इस, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। भक्तों, आप तृतीय पहर में स्नान एवं मंत्र के साथ ही शाम के समय प्रदोष काल है, उसका भी महाशिवरात्रि और प्रदोष काल एक ही समय में पड़ रहे हैं, बहुत ही शुभ संयोग से। तो हमने जो आरती की है उससे हमें मिनस लेना है और सभी चीजों को मिनसना है। मिनसने से ये होता है जो भोग प्रसाद होता है भगवान सहज स्वीकार कर लेते हैं। पूजा में रही जो भी गलती है उसके लिए क्षमा प्रार्थना जरूर से मांग लें और दक्षिणा आप अपने सामर्थ्य के अनुसार से कुछ ना कुछ जरूर से निकालें। जितनी भी आपकी सामर्थ्य हो आप वैसा पूजन कर सकते हैं। तो भक्तों, ये जो पूजन है बहुत ही शुभ समय में करना है, क्योंकि आज ही के दिन महाशिवरात्रि है और आज ही के दिन प्रदोष व्रत भी है। तो जो भक्त प्रदोष व्रत का आरंभ करना चाहते हैं, शुरू करना चाहते हैं, तो वो प्रदोष व्रत शिवरात्रि के दिन से उठा सकते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पर आसन के नीचे थोड़ा जल छिड़क करके मस्तक से लगा लिया है। उसके बाद में हम यहाँ पर शिव जी की आप जितनी चाहें परिक्रमा कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे पूरी परिक्रमा नहीं करनी है, आधी आधी परिक्रमा करनी है। आप पाँच सात भी कर सकते हैं। भक्तों, इस व्रत, जो शिवरात्रि का व्रत होता है, इसमें सब ज़्यादातर फलाहारी व्रत रखते हैं। यदि आपका स्वास्थ्य साथ नहीं दे पाता है तो आप यहाँ पर एक समय मीठा अन्न का भोजन कर सकते हैं, लेकिन नमक का सेवन नहीं करना है। यदि आपको किसी प्रकार की समस्या है तो आप यहाँ पर सेंधा नमक का सेवन कर सकते हैं। और यहाँ पर बेल वृक्ष है तो मैं यहाँ पर बेल वृक्ष में भी जल समर्पित कर रही हूँ। तो आप इस तरह से हमें घूम करके एक परिक्रमा लगानी होती है। बहुत ही आसान विधि से मैंने आपको पूजा विधि करके दिखाई है, तो आप ये जरूर से उपाय करें। यदि आप महाशिवरात्रि पर धन से संबंधित कोई समस्या है तो आप यहाँ पर कमल गट्टे के बीज भी समर्पित कर सकते हैं और या फिर शिवलिंग पर जो बेलपत्र चढ़े हुए हैं आप उनसे लेकर के आप घर वापस ला करके अपने तिजोरी में रख सकते हैं। इससे भी आपके घर में जो है स्थायी निवास रहता है माता लक्ष्मी जी का। तो भक्तों, भक्त शिव जी की जो पूजा है पूरे सच्चे मन से करनी चाहिए। शिव जी उनसे प्रसन्न होकर उनकी हर इच्छा को पूरी करते हैं। भगवान शिव बहुत ही भोले हैं। यदि कोई भक्त सच्ची श्रद्धा से उन्हें सिर्फ एक लोटा जल अर्पित कर देते हैं तो वो प्रसन्न हो जाते हैं और उनकी मनोकामना पूरी करते हैं। तो जो भी आपकी मन में इच्छा है, मूर्ति है, तो जरूर करें। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव।